Hello students, welcome to the classes. I Amit Gupta. आज मैं आपको Number system पढ़ाने जा रहा हूँ। ये आपके 11th Entrance एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। इंडिया में जितने भी 11th Entrance एग्जाम्स होते हैं उन सब में आप अच्छे तरीके से बेस्ट रोल प्रेजेंट कर सकें, इसलिए हमने अपना ये सीरीज चलाया है, ठीक है। अब इसमें मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में नंबर होते क्या हैं, उनको किस तरीके से सिस्टमेटिक वे में प्रेजेंट किया गया है, ठीक है। अब आप कोई भी एग्जाम देने जाते हैं तो उस एग्जाम में क्या रहता है, अब मेरे पढ़ाने का जो मेथड रहेगा वो उस एग्जाम ओरिएंटेड के हिसाब से रहेगा। जैसे अभी आपने नाइन टेंथ में जो पढ़ा है, आप किसी भी क्वेश्चन को अगर सॉल्व करते हैं तो आप क्या लेते हैं, उसका पूरा डिस्क्रिप्टिव मेथड सॉल्व करके लेके जाते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम एग्जामिनर जो भी होगा वो भी मार्क्स उसी बेस पर देता है कि आप स्टार्टिंग से लास्ट तक आपने क्या लिखा है उस क्वेश्चन के सॉल्व करने के लिए। तो मैं इस क्वेश्चन को, इन क्वेश्चंस को इस तरीके से आपके सामने प्रेजेंट करूंगा कि आप क्या है पूरा तो मेथड किस तरीके से आपने अब तक पढ़ा था वो कैसे करना है, फिर मैं आपको इसका लॉजिक मेथड भी बताऊंगा कि आप इसको जल्दी से जल्दी कैसे सॉल्व कर सकते हैं, पाँच सेकंड में किसी क्वेश्चन को, पाँच में, दस में, क्योंकि एक्चुअल में एग्जाम में क्या रहता है, आपको वहाँ पे लिख के नहीं दिखाना, आपको ओनली चार ऑप्शंस दे रखे हैं, उनको मार्क करना है कि आपका कौन सा ऑप्शन उसमें राइट रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपको बस आंसर बताना है, वहाँ पे सॉल्यूशन का कोई रोल प्रेजेंट नहीं रहता है। तो मैं पहले तो आपको ये बताऊंगा कि सॉल्यूशन क्या है, ताकि आप रिकॉल कर सकें अपने नाइन्थ टेंथ में किस तरीके से उसको रीड किया है, स्टडी किया है, और मैं आपको फिर बताऊंगा कि डायरेक्टली आप उसको किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि Entrance एग्जाम्स में आपको क्या है, स्पीड भी चाहिए। आप एक्यूरेसी तो करते हैं, ये तो बेस्ट है, लेकिन आपको क्या है वो एक्यूरेसी अपनी स्पीड के साथ मेंटेन करना है। और स्पीड कब आएगा, स्पीड अगर आप उसको डिटेल में सॉल्व करेंगे तो कभी भी वो स्पीड नहीं आ सकता है। तो मैं आपको पहले डिटेल सॉल्यूशन भी समझाऊंगा, उसके बाद शॉर्टकट मेथड भी आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। तो आज हम जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे ओनली नंबर्स के बारे में कि नंबर्स एक्चुअल में होते क्या हैं और उनको किस सिस्टम में प्रेजेंट किया गया है, ठीक है। तो आप इसको जरा ध्यान से देखिएगा, और ये वीडियो आपके वेरियस एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट रोल प्रेजेंट करने वाला है, ठीक है। चाहे वो कोई भी हो, आप 11th Entrance एग्जाम दें या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में, नंबर्स का रोल तो मैथमेटिक्स में अगर आप देखेंगे तो सारा का सारा नंबर्स का ही रोल रहता है। अगर आपको नंबर की नॉलेज नहीं है तो आप क्वेश्चन को भी ईजिली सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको सॉल्व करता हूँ, आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं अपने नेचुरल नंबर्स के बारे में। किसके बारे में? नेचुरल नंबर्स के बारे में। तो नेचुरल नंबर्स दैट मीन्स जो हमें आपको मिला कहाँ से होगा, नेचर से मिला होगा। जैसे कि मेरे को नेचर से जो भी प्राप्त हुआ है वो कौन से नंबर्स होते हैं जो मुझे नेचर ने दिए हैं, तो वो नंबर्स आपके नेचर ने जो दिए हैं वो रहते हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इस तरीके से जो भी नंबर्स दे रखे हैं ये सारे क्या हैं, नेचर ने आपको दिए हैं। तो इनको हम क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर बोलते हैं, और इनको रिप्रेजेंट करते हैं किससे, एन से, ठीक है। तो आप इसको याद रखना, नेचुरल नंबर क्या रहता है, जो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये सब रहते हैं। क्योंकि अभी आप, आपने कभी ये नहीं पढ़ा होगा कि इन नंबर्स को आ, किसने इन्वेंट किया है, ठीक है, ऐसा कुछ भी आपने नहीं पढ़ा होगा। ये नेचुरल नंबर्स इसलिए बोले जाते हैं।
अब उसके बाद क्या है, एक ज़ीरो है, ज़ीरो भी इन्वेंट किया है एक इंडियन साइंटिस्ट थे उन्होंने। तो अगर मैं इस सीरीज को, इस पूरी सीरीज को ज़ीरो इंक्लूड करने के साथ पढ़ता हूँ, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, इस तरीके से अगर मैं इस सीरीज को पढ़ता हूँ तो ये मेरे नंबर्स बना देती है, क्या, होल नंबर बना देता है, ठीक है। तो ये मेरे हो गए नेचुरल नंबर्स और ये मेरे हो गए होल नंबर्स, ठीक है। तो ये दो बात समझ में आए, यानी कि कंप्लीट नंबर हो गए, क्योंकि बिना जीरो के आप बहुत सारे नंबर्स क्रिएट नहीं कर सकते। तो अब इसमें आपको बता रखा है कि नेचुरल नंबर्स जो हैं वो कौन से कौन से नेचुरल नंबर्स होते हैं, मतलब उनके क्या क्या रोल्स हैं। तो ये बोल रहा है one is a smallest natural number, आप सभी जानते हैं सबसे छोटा स्मॉलेस्ट नंबर जो भी है आपका नेचुरल में वो कौन सा है, वन ही है। इसके बाद बोल रहा है no negative number can be square root of any natural number. वो कह रहा है अगर आप किसी भी नेचुरल नंबर को उठा लें, उसका अगर आपने क्या किया, स्क्वायर किया, no negative number can be a square root of natural number, मतलब इसके कहने का मतलब कोई भी नेगेटिव नंबर स्क्वायर रूट नहीं हो सकता इसका। या आप दूसरे शब्द में समझना चाहें तो इस तरीके से अंडरस्टूड कर सकते हैं कि अगर मैंने नेचुरल नंबर का कोई भी वर्ड ले लिया, जैसे मैंने नेचुरल नंबर में थ्री ले लिया, अगर मैं इसका होल स्क्वायर करता हूँ तो ये कभी भी नेगेटिव रोल वैल्यू मुझे नहीं देगा, ठीक है। ऐसे आप समझ सकते हैं, चाहे वो स्क्वायर रूट वाला मेथड दे रखा है, स्क्वायर रूट के हिसाब से बता रखा है, और ये मैं आपको स्क्वायर के हिसाब से बता देता हूँ। तो पहली बात हमने जाना नेचुरल नंबर क्या होते हैं, जो नेचर ने हमको दिए हैं वो क्या है, one two three four five six, इस तरीके की सीरीज में। सबसे छोटा नेचुरल नंबर होता है वन, और सबसे बड़ा जो भी नंबर रहता है वो तो इन्फिनिटी में जाकर के आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है कोई भी नेचुरल नंबर का अगर आप होल स्क्वायर करते हैं तो वो कभी भी नेगेटिव वैल्यू आपको नहीं देगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं इसकी होल नंबर्स की। तो होल नंबर मैंने बताया होल नंबर कहाँ से बनता है, नेचुरल नंबर्स को अगर आप जीरो के साथ काउंट करना स्टार्ट करते हैं तो वो क्या बना देता है, होल नंबर्स बना देता है, ठीक है। तो इसमें लिखा है आपका, इसकी जो डेफिनेशन के हिसाब से अगर आप पढ़ेंगे तो, तो all counting numbers together with zero from the set of whole numbers. ये कह रहा है आ, अगर आपने सारे नंबर्स को जीरो के साथ में, ऑल काउंटिंग नंबर्स को टुगेदर जीरो के साथ में सेट किया हुआ है तो वो क्या बोला जाएगा, वो आपका होल नंबर बोला जाएगा, ठीक है। ये क्लियर हुआ। इसके बाद अब ये होल नंबर्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखा है, उसको डिस्कस करते हैं। तो क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया है उसको पढ़ते हैं जरा। इसमें बोल रखा है फर्स्ट पॉइंट में कि zero is a whole number which is not a natural number. इसमें बोल रखा है कि जीरो जो है वो एक आपका होल नंबर है, नेचुरल नंबर नहीं है। ये बात क्लियर है। अगर ये जीरो नेचुरल नंबर होता ही तो फिर हम इसको नेचुरल नंबर में वन टू थ्री के साथ पढ़ते, ठीक है। लेकिन ये होल नंबर है, इसीलिए इसने क्या किया है, सीरीज में अगर आप जीरो को ऐड कर देते हैं तो वो आपका क्या बना देता है, होल नंबर बना देता है। एक बात और याद रखना, all natural numbers are whole number but all whole numbers are not a natural number, क्योंकि उसमें जीरो बस नेचुरल नंबर नहीं होता है। तो इस तरीके से आपकी एग्जाम्स में क्या है, थीम लिख के आ जाता है, ऑप्शन दे देता है कि all natural numbers are whole number, all whole number are natural number, first option true है, सेकंड भी ट्रू है, इस तरीके से आपके ऑप्शंस आ जाते हैं। तो आपको इनका रीड कर लेना तो कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में आपको दे रखा है every natural number is a whole number. देखो वही लाइन आ गया जो मैंने अभी बताया कि एवरी नेचुरल नंबर, कोई भी नेचुरल नंबर है जो वन टू थ्री फोर फाइव थे वो सारे के सारे क्या होते हैं, होल नंबर होते हैं, but all whole numbers is not a natural number, ठीक है। अब ये बोला zero is a smallest whole number. अब ये क्लियर है भाई, होल नंबर में सबसे फर्स्ट होल नंबर क्या आता है, जीरो आता है, तो यही सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा। नेक्स्ट बोल रहा है the successor of a whole number is one more than the whole number. Means अगर मैं होल नंबर्स को लिखता हूं तो one zero one two three four five six, अब सक्सेसर की तरफ बढ़ेंगे, मतलब इंक्रीजिंग की टर्म तरफ बढ़ेंगे, तो हर नंबर में क्या किया गया है, वन इंक्रीज किया गया है। यानी जीरो में अगर आप वन ऐड करेंगे तो वन बनता है, वन में अगर आप टू ऐड करें, वन में अगर वन ऐड करेंगे तो टू बनेगा, टू में अगर आप वन ऐड करेंगे तो थ्री बनेगा। इस इस तरीके से सारे नेचुरल नंबर्स में, मतलब होल नंबर्स या नेचुरल नंबर्स में अगर आप वन ऐड करते जाएंगे तो वो नेक्स्ट नंबर को प्रेजेंट करेगा। यही लाइन इसमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट लाइन बोल रहा है the predecessor of a whole number is one less than whole number. That means अगर आप इसको देखो, दो टर्म्स होते हैं इसमें, एक होता है आपका लेफ्ट राइट, ये लेफ्ट यानी कि मेरा लेफ्ट, राइट यानी कि मेरा राइट, तो ये है। अगर आप इन नंबर्स को लेफ्ट टू राइट रीड करेंगे, लेफ्ट टू राइट रीड करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, इसमें वन इंक्रीज होता जाएगा। अगर आप इन्हीं नंबर को right to left, right to left read करेंगे तो इसमें क्या होगा, वन कम होता जाएगा। तो ये वाली लाइन जो है वो आपको यही बता रही है कि अगर आप इस होल नंबर्स को वन लेस होता जाता है कब, जब आप इसको राइट टू लेफ्ट रीड करते जाते हैं तब, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन, अब इस पर बोल रहा है इंटीजर क्या होते हैं। तो अभी तक हमने समझा कि नेचुरल नंबर क्या है जो वन टू थ्री फोर फाइव थे, और होल नंबर क्या है। अगर आपने नेचुरल नंबर्स में क्या ऐड कर लिया, अपना जीरो ऐड कर लिया, तो वो क्या बना देगा आपका, होल नंबर बना देगा। इसके बाद नेक्स्ट लाइन पे आ जाते हैं इंटीजर्स क्या होते हैं। तो देखो आपने पढ़ लिया वन टू थ्री फोर वाला, इसके साथ आपने जीरो ऐड किया तो ये होल नंबर बना गया। अब इसके साथ ही आप नेगेटिव वैल्यूज भी ऐड कर लेंगे, minus one, minus two, minus three, इस तरीके से, तो ये क्या बना देगा आपका, इंटीजर बना देगा, ठीक है। तो नंबर लाइन में देखा गया है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि वन टू थ्री से लेकर के सेवन तक का जो सीरीज है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये आपके नेचुरल नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन में बोल रखा है इसमें कि जो भी ये जो वन टू थ्री फोर थे इनको जीरो के साथ ऐड कर दिया तो ये क्या रिप्रेजेंट करने लग गया, ये होल नंबर रिप्रेजेंट करने लग गया, ठीक है। लेकिन जब मैंने इन सभी नंबर्स को किसके साथ ले लिया, नेगेटिव वैल्यूज के साथ ले लिया, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इंटीजर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो तीनों बातें क्लियर हैं। यहाँ से यहाँ तक काउंट किया तो आपका नेचुरल, जीरो के साथ काउंट किया तो ये आपका होल, और नेगेटिव नंबर्स के साथ काउंट किया तो ये आपका क्या बन गया, इंटीजर बन गया। अब इस इंटीजर्स में भी आपको बोल रखा है नेगेटिव इंटीजर्स क्या होते हैं, वो वाले सेट्स जिसमें क्या है minus one, minus two, minus three, minus four वाली सीरीज दे रखा है, वो सारा का सारा सेट क्या कहलाता है, नेगेटिव इंटीजर्स कहलाता है। अगर आप पॉजिटिव इंटीजर्स की तरफ जाएंगे तो वो क्या है, one two three four five six, इनके सेट्स को अगर आप रिप्रेजेंट करते हैं तो ये क्या बोला जाएगा, ये पॉजिटिव इंटीजर्स बोला जाएगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ आपको क्या दे रखा है, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स। तो जीरो जो भी दे रखा है, नेगेटिव समझ में आ गया, पॉजिटिव समझ में आ गया। अब नॉन नेगेटिव इंटीजर क्या होते हैं, जो जीरो है वही आपका नॉन नेगेटिव इंटीजर है, मतलब वो नेगेटिव नहीं होता है, और जीरो ही नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स भी होता है, ठीक है। तो जीरो में दोनों ही वैल्यूज रिप्रेजेंट करती हैं, non negative and non positive. तो zero is a neither positive nor negative, ये लाइन आपका लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो इसमें बोल रखा है नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होते हैं, और देखो नॉन नेगेटिव इंटीजर्स में क्या है, जीरो तो नॉन नेगेटिव है, ठीक है, लेकिन नॉन नेगेटिव्स में क्या आ जाएंगे, वन टू थ्री फोर भी तो आ जाएंगे। नॉन नेगेटिव यानी कि जीरो से लेकर के वन टू थ्री फोर तक अगर आप काउंट करते हैं तो ये सब क्या हो जाएंगे, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स हो जाएंगे। अब नेक्स्ट बोल रखा है नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होते हैं, तो देखो जीरो एक नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स भी है, लेकिन नॉन पॉजिटिव में क्या आते हैं, माइनस वाली सारी वैल्यूज भी आती हैं। तो पूरा सेट अगर आप जीरो से लेकर के minus one two three four के साथ लिखते हैं तो ये क्या हो जाएगा आपका नॉन पॉजिटिव इंटीजर बोला जाएगा, ठीक है। तो ये समझ में आया। नेक्स्ट इसमें लिखा है कि रेशनल नंबर्स क्या होते हैं, तो वो सारे के सारे नंबर्स जिनको आप एक नंबर लाइन में प्रेजेंट कर सकें, किसमें, पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में लिख सकें, तो वो सारे के सारे नंबर्स क्या होते हैं, रेशनल नंबर्स होते हैं। और इसमें क्या है, P and Q upon Q के फॉर्मेट में तो अगर आप लिख सकते हो, लेकिन क्यू जो है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप जीरो से किसी भी वैल्यू को डिवाइड करते हैं, जैसे मैंने बोला टू अपॉन थ्री, ये एक आपका पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में लिखा हुआ है, तो इसको मैं क्या बोलूँगा, ये एक आपका रेशनल नंबर है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको थ्री अपॉन वन भी लिखता हूँ तो भी रेशनल नंबर है, लेकिन अगर आपने लिख दिया थ्री अपॉन जीरो तब ये रेशनल नंबर नहीं बनेगा, ठीक है। क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि अगर आपने जीरो से इसको डिवाइड करेंगे तो ये क्या देगा, इन्फिनिटी रूल देगा आपको प्रेजेंट करके, इसलिए आपका रेशनल नंबर नहीं है। अब रेशनल नंबर्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दे रखा है, उस इन्फॉर्मेशन को रीड करते हैं। इसमें बोल रहा है there are infinitely many rational number between any two given rational numbers. Means अगर आपको दो रेशनल नंबर दे रखे हैं, उनके बीच में मैनी रेशनल नंबर प्रेजेंट हो सकते हैं। किस तरीके से, इस फर्स्ट पॉइंट को डिस्कस करते हैं। जैसे मैंने बोला टू अपॉन थ्री एंड मैंने प्रेजेंट किया यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन, ये दो वैल्यूज मैंने प्रेजेंट कर दी। अब देखो ये भी एक रेशनल नंबर है, ये भी एक रेशनल नंबर है। अब मैं पूछता हूँ इनके बीच में कौन सा एक रेशनल नंबर मेरे को बता दीजिए। अगर मैं पूछता हूँ इनके बीच का एक रेशनल नंबर बता दीजिए, तो बीच में एक रेशनल नंबर बताने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, two upon three plus seven upon nine, इन दोनों को ऐड करके डिवाइड कर दीजिए, किससे, हाफ कर दीजिए इसका, तो आपको इनके बीच में जो आने वाला रेशनल नंबर होगा वो मालूम लग जाएगा। लेकिन ये बोल रहा है इनके बीच में कितने सारे, अगर मैं पूछूं एक मैंने पूछा तो आपने बता दिया, अब मैं पूछ रहा हूं इन दोनों के बीच में कितने सारे नंबर्स आ सकते हैं। जैसे मैंने बोला टू एंड फाइव है, इनके बीच में आने वाले नंबर्स बताओ, तो इनके बीच में आने वाले नंबर्स क्या हो जाएंगे, थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ये दो नंबर्स हो जाएंगे। तो मैं बता दूंगा टू एंड फाइव के बीच में आने वाले नंबर्स कितने हैं, टू नंबर्स हैं। वो कौन कौन से, थ्री एंड फोर हैं जो इनके बीच में आएंगे। लेकिन अगर यही बात अगर मैं यहाँ पे पूछता हूँ कि two upon three and seven upon nine के बीच में आने वाले कितने नंबर्स हैं ये बता दीजिए, तो अगर मुझसे मिडिल नंबर या एक दो चार छः नंबर पूछे जाते हैं तो वो तो मैं बता सकता हूँ, लेकिन कितने नंबर्स आएंगे ये मुझे बताना है। तो अगर कितने नंबर्स वाली बात पूछता है तो आप बोलेंगे इन्फिनिटी नंबर्स इनके बीच में आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि लाइन भी आपसे यही क्लियर कर रहा है कि there are, there are infinitely many rational number between any two given rational number. कोई भी दो अगर आपको रेशनल नंबर दे रखे होते हैं तो उनके बीच में इनफाइनाइट रेशनल नंबर्स होते हैं। तो आप कभी भी अगर आपसे पूछा जाता है कि इनके बीच में कौन से दो रेशनल, कितने रेशनल नंबर्स होंगे, तो there will be infinity rational numbers, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में आपसे बोल रहा है कि every rational number is not a whole number because one upon five is a rational number but not a whole number. यानी कि इसने बोला है एवरी रेशनल नंबर, जितने भी रेशनल नंबर्स हैं वो होल नंबर नहीं हो सकते। अब ये बात थोड़ा समझते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बोला रेशनल नंबर जो भी होता है वो फ्रैक्शन के फॉर्मेट में होता है। मैंने बोला three upon five, seven upon nine, ऐसा कुछ भी, या फाइव बाई थ्री या फिर सेवन बाई इलेवन, ऐसा कुछ मैंने नंबर दे दिया कोई भी। तो ये सारे फ्रैक्शन के फॉर्मेट में भी होते हैं। रेशनल नंबर जो है वो क्या फ्रैक्शन फॉर्मेट में है, क्योंकि इनको पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में लिखा जा सकता है, तो ये रेशनल नंबर्स हैं। बट होल नंबर का क्या सिस्टम था? होल नंबर का सिस्टम था ये कंप्लीट नंबर zero one two three four five six seven, fraction का कोई रोल नहीं है। तो आप ये क्लियरली जानते हैं कि every rational number is not a whole number. समझ में आया क्यों? क्योंकि वन अपॉन फाइव अगर मैं लिखता हूं तो ये रेशनल नंबर तो है, ठीक है, बट ये होल नंबर नहीं हो सकता, क्योंकि होल नंबर होने के लिए आपको एक कंप्लीट नंबर चाहिए, ठीक है। तो ये बात क्लियर हुआ, सारे रेशनल नंबर होल नंबर नहीं हो सकते।
बट एक बात याद रखना, every rational number is not an integer. और दूसरी लाइन भी है, every rational number is not an integer. Integer भी नहीं हो सकता because three upon five is not an integer. ठीक है, इंटीजर वाली कहानी क्या थी? इंटीजर वाली भी स्टोरी ये थी कि जिसमें नेगेटिव नंबर्स को भी अगर आप इंक्लूड कर लेते हैं वो सबके सब इंटीजर्स बोले जाते हैं। सेवन भी इंटीजर है, नाइन भी इंटीजर है, माइनस टू भी इंटीजर है, ऐसा कुछ, ये सब इंटीजर्स हैं। बट इनमें कहीं भी कोई फ्रैक्शन टाइप की वैल्यू नहीं है, ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं है कि three upon five, seven upon nine या फाइव बाई थ्री या सेवन बाई इलेवन जैसा हो। तो रेशनल नंबर्स जो भी होंगे, every rational number is not a whole number और इज नॉट अ इंटीजर। ये क्लियर हुआ? जैसे यहाँ पे बता भी रखा है three upon five is not an integer. Integer होने के लिए क्या चाहिए? कंप्लीट नंबर चाहिए, चाहे वो नेगेटिव हो, चाहे जीरो हो, चाहे पॉजिटिव हो। ठीक है, नेक्स्ट लाइन में बोल रखा है every integer is a rational number. But एक बात याद रखना, एवरी इंटीजर जो भी, जितने भी इंटीजर्स हैं, इंटीजर्स कौन से कौन से, ये सारे सारे negative seven, negative six, one, two, three, four, ये सब हैं, ये सारे के सारे रेशनल नंबर हो सकते हैं। कैसे? जैसे मैंने बोला फाइव है, ये आपका इंटीजर भी है, होल नंबर भी है, नेचुरल नंबर भी है, तो मैं इसको फाइव अपॉइंट वन भी लिख सकता हूँ। मैं इसको जब फाइव अपॉइंट वन भी लिख सकता हूँ, दैट मीन्स ये रेशनल पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में मैंने इसको लिख लिया, दैट मीन्स ये रेशनल नंबर है। ये बात क्लियर हुआ? और मैं इसको क्या मान के चलो थ्री लिखा हुआ है, इसको मैं टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स अपॉन टू हो जाएगा। तो ये भी अपना पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में हो गया। That means we can say every integer is a rational number. अगर सारे इंटीजर्स रेशनल नंबर हैं तो आप मेरे को बताइए क्या होल नंबर भी रेशनल नंबर हो सकते हैं? डेफिनेटली हो सकते हैं। आप मेरे को बताइए क्या नेचुरल नंबर्स भी रेशनल नंबर हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, बिकॉज भाई इंटीजर के अंदर ही तो रेशनल नंबर और होल नंबर्स आते हैं, इसलिए वी कैन से कि all integers are rational numbers. Okay, because every integer m can be represented in the form of m upon 1 and so it is a rational number. Clear? Next line आपसे बोल रखा है the sum difference quotient products every integer m can be expressed in the form of m upon 1 and so it is a rational number. ठीक है, अब ये बोल रहा है अगर आप सम करते हैं, अगर आप क्वेश्चन बचता है आपका कुछ भी, या आप किसी का प्रोडक्ट करते हैं, ये सब के सब एक वैल्यू देंगे, दैट मीन्स वो मैंने अंडरस्टूड कर लिया कि m देंगे, तो इन सारी वैल्यूज को मैं m अपॉन वन के फॉर्मेट में लिख सकता हूँ। That means all are rational number. ये कुछ एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं, plus six minus six plus seven minus seven into root three into root three, ये भी root seven upon root seven तीन root seventeen upon root seventeen, these are the rational numbers. ठीक है, अब नेक्स्ट बात आती है, भाई रेशनल नंबर समझ में आ गया तो इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं?
ठीक है, अब इरेशनल नंबर्स के बारे में समझ लीजिए। A number which can not be represent in the form of P upon Q, मतलब जिन नंबर्स को आप अपने पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में नहीं लिख सकते वो सारे के सारे क्या बोले जाएंगे, इरेशनल नंबर्स बोले जाएंगे। यहाँ पे पी एंड क्यू जो दो वैल्यूज हैं ये क्या हैं आपके इंटीजर्स हैं, और Q does not equals to zero की वन दे रखा है आपको। ठीक है, आगे इसके बारे में जानते हैं। A number whose decimal expression is non termination और रिकरिंग इज इरेशनल नंबर। इसके कहने का मतलब ये है कि अगर कोई भी नंबर डेसिमल में एक्सप्रेस किया जाए तो वो नॉन टर्मिनेटिंग या नॉन रिकरिंग है, तब वो इरेशनल नंबर बोला जाएगा। अब इसमें दो टर्म्स नए आपके सामने आ गए, क्या, non terminating and non recurring. तो ये non terminating and non recurring numbers क्या होते हैं, इनके बारे में जानते हैं। देखो, अगर मैंने एक नंबर लिखा जैसे वन अपॉन थ्री मैंने लिखा, अब मैं इसको थ्री को वन वन में डिवाइड करूंगा, थ्री से डिवाइड करूंगा वन को, तो मेरे पास रिजल्ट देगा zero point three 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 three. ये same to same value repeat होती रहेगी, कहाँ तक, टिल इन्फिनिटी टर्म्स तक। तो ये जो नंबर मेरे को दे रहा है थ्री थ्री थ्री, ये रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट होने वाले नंबर्स को ही टर्मिनेटिंग या रिकरिंग बोला जाता है, टर्मिनेटिंग या रिकरिंग बोला जाता है। समझ में आया? अब ये बोल रहा है नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग का मतलब है कि जब आप डिवाइड करें तो सेम वैल्यू रिपीट नहीं हो, उनको नॉन टर्मिनेटिंग या नॉन रिकरिंग नंबर्स बोला जाता है। जैसे मैंने बोला किसी भी वैल्यू को डिवाइड करने के बाद zero point two five eight six seven three two four five nine ऐसा कुछ भी नंबर आता गया, मतलब सेम नंबर रिपीट नहीं हो रहा। ऐसा नहीं है कि फाइव यहाँ आ रहा है तो फाइव यहाँ भी आ गया, ये कुछ भी नहीं, मतलब पूरी सीरीज रिपीट होनी चाहिए। जैसे थ्री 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 एक सीक्वेंस में आ रहा है, या फिर मैं बोलूँ zero point two five seven two five seven two five seven, ये सेम वैल्यू रिपीट हो रही है। ठीक है, तो इनको बोलते हैं रिकरिंग नंबर्स और इनको बोलते हैं नॉन रिकरिंग या नॉन टर्मिनेटिंग नंबर्स। तो ये बात समझ में आया, मतलब जिन वैल्यूज को अगर आप डिवाइड करते हैं, डिवाइड करने के बाद डेसिमल में जो वैल्यू आया है ये आया है, तो ये क्या रिपीट नहीं हो रहा है, one zero double one zero triple one zero, मतलब ऐसे इंक्रीज होता जा रहा है, बट ये क्या रिपीट नहीं हो रहा, दैट मीन्स ये नॉन टर्मिनेटिंग या नॉन रिकरिंग नंबर है। तो जो भी नॉन टर्मिनेटिंग या नॉन रिकरिंग नंबर्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर्स बोलते हैं। अगर वो, अब इसका अपोजिट समझ लो, अगर वो टर्मिनेटिंग या रिकरिंग नंबर होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, रेशनल नंबर बोलेंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि रियल नंबर क्या होता है। रियल नंबर के लिए क्या है, collection of real number is made up of irrational and rational numbers. यानी कि रियल नंबर किसको बोलते हैं, रियल नंबर उनको बोलते हैं, रियल नंबर उनको बोलते हैं जो बने हो किससे, इरेशनल और रेशनल नंबर्स के मिक्सचर से बने हो, चाहे वो टर्मिनेटिंग हो चाहे नॉन टर्मिनेटिंग हो, सारे के सारे नंबर्स क्या बोले जाते हैं आपके, रियल नंबर बोले जाते हैं। अब इसमें एक लाइन और दे रखा है उसको समझते हैं।
इसमें बोला है कि every real number, every real number is not an irrational number. ये बात ठीक है कि इरेशनल नंबर रियल नंबर हो जाएंगे, बट उसने बोला है कि एवरी रियल नंबर जो भी होगा वो आपका इरेशनल नंबर नहीं हो सकता। Example two is a real number but not irrational number. अब इस, अब इस बात को समझते हैं। इसने बोला कि रियल नंबर क्या है, तो रियल नंबर में क्या है, इरेशनल और रेशनल नंबर दोनों आ जाएंगे, ठीक है, इरेशनल नंबर और रेशनल नंबर दोनों आ जाएंगे, ठीक है। अब मैं बोलूं all real numbers are irrational number, तो पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि रेशनल नंबर को भी तो हम रियल नंबर बोल रहे हैं। अभी मैंने बोला कि फाइव है, तो फाइव क्या है आपका, एक इंटीजर है, और इस अगर जितने भी इंटीजर हैं उन सबको हम रेशनल नंबर बोल सकते हैं। रेशनल नंबर है, अब मैं इसको बोलूं ये क्या है, ये रेशनल नंबर है, बट क्या ये इरेशनल नंबर है? नहीं, ये इरेशनल नंबर नहीं है। तो ये बात समझ में आया, क्योंकि रियल नंबर के अंदर दोनों ही वैल्यूज आ जाती हैं, ठीक है, इरेशनल नंबर भी और रेशनल नंबर भी दोनों आ जाते हैं। लेकिन मैं अब मैंने मिक्स कर लिया, इरेशनल नंबर और रेशनल नंबर को मिक्स कर लिया और इस बॉक्स का नाम दे दिया कि ये रियल नंबर है। अब मैं बोलूँ क्या इसके अंदर सारे के सारे इरेशनल नंबर हैं? नहीं है भाई, रेशनल नंबर भी तो हैं, तभी तो ये बनाए रियल नंबर। तो इस बात को याद रखना, every real number is not a irrational number. क्यों? क्योंकि इसके अंदर कुछ रेशनल नंबर भी पड़े हुए हैं, इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट बोल रहा है टर्मिनेटिंग क्या होता है। तो टर्मिनेटिंग अभी मैंने बताया था। टर्मिनेटिंग देखो, द डेसिमल एक्सप्रेशन टर्मिनेट्स और end after a finite of steps, ठीक है। इसके कहने का मतलब ये है कि जब भी टर्मिनेटिंग, जैसे ये नॉन टर्मिनेटिंग और टर्मिनेटिंग आया था, यही टर्मिनेटिंग का मतलब है कि अगर आप डिवाइड करते हैं किसी वैल्यू को तो डेसिमल के बाद वो एक पॉइंट पर आकर के स्टॉप हो जाए, टिल इन्फिनिटी तक नहीं जाए, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे, टर्मिनेट हो जाएंगे। जैसे मैंने बोला थ्री अपॉन फाइव बोल दिया, तो वन अपॉन फाइव क्या होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव होता है, तो थ्री अपॉन फाइव क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, जीरो पॉइंट सिक्सटी हो जाएगा। वन अपॉन फाइव क्या होता है, ट्वेंटी पॉइंट ट्वेंटी होता है, तो थ्री अपॉन फाइव क्या हो जाएगा, पॉइंट सिक्सटी हो जाएगा। तो ये क्या होगा, जीरो पॉइंट सिक्स जीरो हो गया, ये आके स्टॉप हो गया, ये टिल इन्फिनिटी तक नहीं गया। अगर मैं इस तरीके से लिखता टू अपॉन थ्री लिखता तो one upon three zero point three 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 होता है, तो टू अपॉन थ्री क्या हो जाता है, zero point six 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 till infinity तक हो जाएगा। तो ये क्या है, ये नॉन टर्मिनेट नंबर है। टर्मिनेट्स क्या होते हैं, जो कहीं भी आकर के डेसिमल के बाद क्या होते हैं, एक वैल्यू पे आकर के स्टॉप हो जाते हैं। जैसे बोल रहा है, एग्जाम्पल दिया है सेवन अपॉन एट, ये क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव, ये आकर के क्या हो गया, इसकी सीरीज स्टॉप हो गई। A number whose decimal expression is terminate और non terminating recurring is a rational number. Rational example दे रखा है, ये टर्मिनेट नंबर है, ये आपका टिल इन्फिनिटी तक जा रहा है, इसको क्या है, नॉन टर्मिनेट नंबर बोलेंगे, और इसको हम बार लगा के भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने लिखा है ये वाला वैल्यू आपके सामने One upon three equals to I write zero point three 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 till infinity. तो आप इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री बार। तो इसका मतलब भी क्या हो गया कि ये वैल्यू क्या है, रिपीट हो सकता है। और इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री, इसके ऊपर एक पॉइंट सा बना दीजिए, जिससे आप ये भी क्या प्रेजेंट करता है, रिपीटेशन को प्रेजेंट करता है। जैसे अगर मैंने लिखा zero point two five seven two five seven ये लिखा है मैंने कुछ टिल इन्फिनिटी, तो आप इसको लिखेंगे zero point two five seven बार, ये प्रेजेंट करेगा कि रिपीट हो रहा है। और आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं two five seven first last and first पर ओनली डेसिमल बना दीजिए, तो ये बीच वाले पे नहीं लगाना है, ये भी क्या रिप्रेजेंट करता है, रिपीटेशन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये समझ में आया। इसके बाद बोल रहा है नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग रिपीटिंग क्या होते हैं। If we have a repeating block of digit in the quotient we say that expression is non terminating recurring number. ये समझ में आया। तो अब मैंने इसको ऐसे लिखा, ये नॉन टर्मिनेट हो गया। टर्मिनेट क्या है, जो स्टॉप हो जाए, जो स्टॉप नहीं हो वो क्या हो जाते हैं आपके नॉन टर्मिनेट नंबर हो जाते हैं। इनको मैंने क्या है बार लगा के लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे देखो अब ये लिखा हुआ है ऐसे, इसको मैं एक और तरीके से लिखना चाहूँ तो ये zero point one four two eight five seven last and first पर ही पॉइंट लगाएं तो भी ये प्रेजेंट करेगा किसको, इस बार को ही रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा है कि इवन नंबर्स क्या होते हैं, तो इवन नंबर आप जानते हैं वो सारे नंबर्स जिनको हम किससे डिवाइड कर सकते हैं, टू से डिवाइड कर सकते हैं, those are even numbers. And odd numbers क्या होते हैं, जिनको टू से डिवाइड नहीं कर सको वो सारे के सारे क्या होते हैं, ऑड नंबर्स होते हैं। नेक्स्ट लाइन दे रखा है आपको प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, तो prime number a number greater than one. देखो कोई भी ऐसा नंबर जो क्या है वन से बड़ा हो और उसके अंदर क्या पॉसिबिलिटी होनी चाहिए, वो नंबर डिवाइड होना चाहिए किससे, वन से और इटसेल्फ से डिवाइड होना चाहिए, वो सारे सारे नंबर क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं। जैसे मैंने बोला सेवन, सेवन को मैं किस किस से डिवाइड कर सकता हूँ, इसका कोई फैक्टर तो है नहीं, एक तो ये वन से डिवाइड हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, और सेवन किससे डिवाइड हो सकता है, इटसेल्फ यानी कि सेवन से डिवाइड हो सकता है। तो ये किसी और नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता, बस ये दो नंबर से डिवाइड हो सकता है। तो मैं बोलूँगा seven is a prime number. जैसे मैंने बोला नाइन बोला तो नाइन मेरा वन से डिवाइड हो जाएगा, थ्री से डिवाइड हो जाएगा, नाइन से डिवाइड हो जाएगा। ये प्राइम नंबर नहीं है, क्यों, ये वन से डिवाइड हो रहा है, नाइन से डिवाइड हो रहा है, वन से भी डिवाइड हो रहा है, इटसेल्फ से भी डिवाइड हो रहा है, बट ये एक एडिशनल वैल्यू यानी कि थ्री से भी डिवाइड हो रहा है। तो यही नहीं चाहिए, डिवाइड होना चाहिए किससे, वन से और इटसेल्फ से। जैसे मैंने बोला नाइनटीन, नाइनटीन क्या है, वन से डिवाइड होगा और नाइनटीन किससे डिवाइड होगा, ओनली नाइनटीन से ही डिवाइड होगा। तो इटसेल्फ से और वन से डिवाइड हो सकता है, that means we call, we can say this is a prime number. Clear हुआ। अब सबसे छोटा प्राइम नंबर की बात आती है तो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू जो है वो है टू। टू किस किस से डिवाइड हो जाएगा, टू एक तो इटसेल्फ से डिवाइड हो जाएगा और वन से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। टू वन से डिवाइड होता है और टू डिवाइड होता है किससे, टू से।
और कोई फैक्टर नहीं है जो इसको डिवाइड कर सके, इसलिए we can say two is a prime number. और टू क्या है, इवन नंबर भी है, तो two is a smallest prime number and two is only an even number which is a prime number. Two एक ओनली ऐसा डिजिट है जो क्या है, प्राइम नंबर भी है और इवन नंबर भी है, ठीक है। अब आपसे बोल रहा है कि prime number between one to hundred, तो वन टू हंड्रेड प्राइम नंबर्स होते हैं वो होते हैं ट्वेंटी फाइव। काउंटिंग्स में कितने होते हैं, ट्वेंटी फाइव होते हैं। और कौन से कौन से होते हैं वो आपके सामने लिखे हुए हैं, वो आप इनको रीड कर सकते हैं, ठीक है। एटलीस्ट इतनी डिजिट्स तो आपके माइंड में पड़ी रहनी चाहिए प्राइम नंबर्स की, क्योंकि प्राइम नंबर्स पे भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है कॉम्पोजिट नंबर्स क्या होते हैं, तो नंबर ग्रेटर देन वन, कोई भी नंबर जो वन से बड़ा हो, which are not prime number are called composite numbers. Means वो सारे नंबर्स जो वन से बड़े हों बट प्राइम नंबर नहीं हो, अगर वो प्राइम नंबर नहीं है तो वो क्या बोले जाते हैं, कॉम्पोजिट नंबर्स बोले जाते हैं। जैसे फोर सिक्स एट एट नाइन जो कुछ भी है, ये सारे सारे क्या है, कॉम्पोजिट नंबर है। One is neither prime number nor composite number. अब मैं बोलूँ कि वन, तो वन भाई वन से भी डिवाइड होता है और वन इटसेल्फ से भी डिवाइड होता है, तो मेरे हिसाब से ये क्या होना चाहिए, प्राइम नंबर होना चाहिए। लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं होता है, ना ही ये कंपोजिट नंबर होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम ये बात क्लियर नहीं कर पाते कि जब मैंने अभी ये वन से डिवाइड किया है और यहाँ पे इटसेल्फ डिवाइड किया है, तो मैं इन दोनों बातों में ये नहीं बता पाऊंगा कि इटसेल्फ कौन सा है, मतलब मैंने पहले इटसेल्फ से डिवाइड किया था या बाद में, क्योंकि ये दोनों वैल्यूज क्या है, सेम टू सेम है, इसलिए इनको ना तो कंपोजिट नंबर बोला गया है वन को और ना ही बोला गया प्राइम नंबर, ठीक है। ये किसी भी वैल्यू में मिक्स ही नहीं कर पाता है। क्लियर है ये बात? वैसे क्या है, इटसेल्फ से डिवाइड हो जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये क्लियर नहीं बता पाते कि पहले ये इटसेल्फ वाला वन कौन सा है या फिर वन वाला वन कौन सा है, ठीक है, इसलिए। अब नेक्स्ट वाला बात आती है आपके सामने, को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। तो देखो वन को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, two natural numbers A and B are said to be co prime number if their H C F is one. इनके कहने का मतलब ये है कि कोई भी दो वैल्यूज हैं उनके बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं हो। जब कॉमन फैक्टर नहीं होता तो उनके बीच में एक ही कॉमन फैक्टर रह जाता है, वो क्या रह जाता है, वन। तो उनको ही क्या बोल देते हैं, अपने को प्राइम नंबर्स बोल देते हैं। देखो कोई भी मैं अगर सीरीज में नंबर लेता हूँ, जैसे मैंने बोला टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ऐसे मैंने ये नंबर्स लिए, तो इनमें कोई भी दो नंबर उठा लो क्रम से, मैंने उठाया टू थ्री, तो ये आपस में को प्राइम होंगे, इनके कोई भी फैक्टर मैच नहीं करेंगे। मैंने उठाया थ्री फोर, ये भी को प्राइम होंगे, ये भी रिलेशन मैच नहीं करेंगे। फोर फाइव, ये भी को प्राइम है, फाइव सिक्स ये भी को प्राइम है। मैंने बोला इलेवन एंड ट्वेल्व, ये भी आपस में क्या है, को प्राइम नंबर्स हैं, क्योंकि इनका कोई भी फैक्टर मैच नहीं करेगा। अगर मैं इलेवन के फैक्टर करूंगा तो वन इंटू इलेवन हो जाएगा, ट्वेल्व के फैक्टर करूंगा तो ये भी वन इंटू ट्वेल्व हो जाएगा। इन दोनों में कॉमन फैक्टर क्या है, वन है। अगर वन कॉमन फैक्टर होता है कोई भी दो डिजिट्स के बीच में, they are co prime number. जैसे मैंने बोला सेवनटीन एंड ट्वेंटी वन, इनके बीच में को प्राइम नंबर्स, ये नंबर चाहे किसी से भी डिवाइड हो जाए, बट ये बोथ आर को प्राइम नंबर, क्योंकि इनके बीच में कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है। ये बात क्लियर हुआ।
तो ये आपको दे रखा है को प्राइम नंबर्स के बारे में इंफॉर्मेशन की को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। अब देखो, मैं थोड़ा रिपीट कर देता हूँ, मैंने आपको क्या बताया। मैंने सबसे पहले आपको बताया कि नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं। नेचुरल जो प्रकृति ने हमको दिया है, नेचर ने हमको दिए, वो सारे नेचुरल नंबर्स हैं। होल नंबर्स क्या होते हैं, जिनमें जीरो इंक्लूड हो जाए वो क्या हो जाते हैं, होल नंबर्स हो जाते हैं, ठीक है, काउंटिंग करते टाइम। और इसके बाद मैंने बताया था इंटीजर्स क्या होते हैं। इंटीजर्स में क्या है, नेगेटिव वैल्यूज भी अगर आप इंक्लूड कर लेते हैं तो वो इंटीजर्स बन जाते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया रेशनल नंबर्स क्या होते हैं। रेशनल नंबर्स वो होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, वो सारे के सारे क्या हो जाते हैं, रेशनल नंबर्स हो जाते हैं। इसमें मैंने एक बात आपको याद करने के लिए बोला था कि all integers are rational number, क्योंकि हम उनको वन से डिवाइड करके बना सकते हैं, but all rational number are not a integer, ठीक है। और मैंने इसमें एक बात बताया था कि दो रेशनल नंबर दे रखे हैं, उनके बीच में कितने रेशनल नंबर और आ सकते हैं, तो वो इन्फिनिटी आ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैंने पॉजिटिव इंटीजर नेगेटिव इंटीजर बताया था आपको, ठीक है। और इसके बाद इरेशनल नंबर्स बताए थे जिनको पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में नहीं लिख सकते। इसके बाद मैंने बताया था रिकरिंग नंबर क्या होते हैं, रिकरिंग जो क्या कहते हैं रिपीट होते रहते हैं। टर्मिनेट नंबर्स क्या होते हैं, जिनको डेसिमल के बाद अगर आप डिवाइड करते हैं तो डेसिमल के बाद वो एक वैल्यू पर आकर के क्या हो जाते हैं, स्टॉप हो जाते हैं। नॉन टर्मिनेट नंबर क्या होते हैं, जो आकर के स्टॉप नहीं होते, इन्फिनिटी तक लिखे जा सकते हैं, वो सारे होते हैं। प्राइम नंबर्स मैंने बताया था one to hundred prime number कितने होते हैं, ट्वेंटी फाइव होते हैं। और क्या है, प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनको हम वन से और इटसेल्फ से डिवाइड करते हैं, वो प्राइम नंबर होते हैं। कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, वो नंबर्स जो वन से बड़े हों बट प्राइम नंबर नहीं हो, वो सारे के सारे को प्राइम नंबर्स बोले जाएंगे, सॉरी वो सारे के सारे कंपोजिट नंबर्स बोले जाएंगे। और को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, को प्राइम नंबर्स वो होते हैं जिनके बीच में कोई भी फैक्टर मैच नहीं करे, उनको हम को प्राइम नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये आज मैंने आपको बताया थोड़ा सा Number system के बारे में कि नंबर्स क्या होते हैं, वो मैंने आपको थोड़ा इन्फॉर्मेट किया है। इसके बाद किस तरीके से Number system के चैप्टर में एंट्री करेंगे, किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप कैसे उसको सॉल्व करते हैं, अब तक करते आए हैं और अब कैसे सॉल्व करेंगे एग्जाम अप्रोच के हिसाब से, ये सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.